पिछली वीडियो में हमने वन डायमेंशनल मोशन के लिए डिस्टेंस टाइम ग्राफ को स्टडी किया था। अब हमने वेलोसिटी टाइम और एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ को भी स्टडी करना है। तो सबसे पहले हम आते हैं वेलोसिटी टाइम ग्राफ पे। तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ में टाइम को हमने हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे रखना है और वेलोसिटी को वर्टिकल एक्सिस पे। अगर ग्राफ इस तरह से हो कि वेलोसिटी जो है वो उसके वेलोसिटी टाइम ग्राफ जो है वो बिल्कुल हॉरिजॉन्टल हो और हो भी एक्स एक्सिस के बिल्कुल ऊपर, तो ऐसी सूरत में इसका मतलब यह है कि वेलोसिटी यहाँ भी ज़ीरो थी, यहाँ भी ज़ीरो है, यहाँ भी ज़ीरो है, ओवरऑल वेलोसिटी जो है वो ज़ीरो है इस केस में। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ वेलोसिटी जो है वो ज़ीरो है और उसके साथ साथ बॉडी जो है वो क्या है, रेस्ट में। अब हम उससे नेक्स्ट वाले केस पे आ जाते हैं। अब यहाँ पे देखें कि ग्राफ है तो हॉरिजॉन्टल है, लेकिन टाइम एक्सिस के बिल्कुल ऊपर नहीं है बल्कि थोड़ा सा ऊपर है। तो इसका मतलब है कि वेलोसिटी जो है वो उसकी वैल्यू ज़ीरो नहीं है, क्योंकि वेलोसिटी की वैल्यू ज़ीरो तो यहाँ पे थी ना, ये जो ग्राफ लाइन है इसके अलोंग वाई की वैल्यू ज़ीरो होती है, तो यहाँ पे वेलोसिटी की वैल्यू ज़ीरो थी या वेलोसिटी नॉन ज़ीरो है लेकिन टाइम के साथ चेंज नहीं हो रही, तो वेलोसिटी जो है वो यहाँ पे कांस्टेंट है, कांस्टेंट है और नॉन ज़ीरो है। पहले जो है वो पिछली एग्जांपल में ज़ीरो थी और कांस्टेंट थी, अब यहाँ पे नॉन ज़ीरो है और कांस्टेंट है। अब अगर आपके पास वेलोसिटी टाइम ग्राफ हो तो इससे क्या-क्या चीज़ें पता चलती हैं। फॉर एग्जांपल कोई भी पॉइंट है, इस पे आप अगर एक्सेलरेशन की वैल्यू फाइंड करना चाहते हो, आप क्या करोगे, आप उस पॉइंट पे एक टेंजेंट ड्रा करोगे। उसके बाद अगला स्टेप है आपने टेंजेंट की स्लोप फाइंड करनी है, उसका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट फाइंड करो, वर्टिकल फाइंड करो। वर्टिकल को आप डी वी का नाम दो, हॉरिजॉन्टल को डी टी का, तो एक्सेलरेशन जो है वो आपके पास आ जाएगा D V over D T के। यानी किसी भी पॉइंट पे अगर आप टेंजेंट ड्रा करते हो, उस टेंजेंट की जो स्लोप आती है वो आपके वेलोसिटी टाइम ग्राफ की स्लोप होगी। दूसरी चीज़ है कि जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ है उसके नीचे एरिया कितना है। अब ज़रूरी नहीं है कि यहाँ पे ये लाइन लगी हो ऐसे, ये जो लाइन लगी है ये अगर नहीं भी लगी होती तब भी ये कॉन्सेप्ट ऐसे था। ये लाइन जस्ट मैंने इसलिए लगा दी ये वाली कि ये ज़रा यहाँ पे कलर हो जाए, वरना कलर यहाँ तक रुकना नहीं था, यहाँ से बाहर आ जाना। तो ऐसी सूरत में अगर आपके पास वेलोसिटी टाइम ग्राफ मौजूद है तो आप देखो कि उसके नीचे एरिया कितना है। उसके नीचे जो उसके अंडर एरिया होगा एक्स एक्सिस के और ग्राफ के दरमियान में, वो डिस्टेंस को रिप्रेजेंट करेगा या आप कह लो डिस्प्लेसमेंट को रिप्रेजेंट करेगा।
अब यहाँ पे ये बात याद रखो कि ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ बॉडी की एक्चुअल पोजीशन के बारे में कुछ नहीं बता रहा। मिसाल, मिसाल के तौर पे आपको ये यहाँ क्या इंफॉर्मेशन मिल रही है, आपको यहाँ ये ज़रूर पता चल रहा है कि अगर बॉडी स्टार्ट में यहाँ थी और सपोज कि ये जो एरिया है वो उससे हमें पता लग गया कि जो डिस्टेंस कवर किया बॉडी ने वो 5 मीटर है, ये पता लग सकता है। तो इसका मतलब है कि अगर बॉडी शुरू में यहाँ थी तो यहाँ से 5 मीटर जो है वो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग मूव कर गई है, यहाँ आ गई है। अगर शुरू में यहाँ की बजाय बॉडी यहाँ होती तो फिर 5 मीटर मूव करके उसने, क्या हो गया पेंसिल को, फिर उसने यहाँ आ जाना था। तो जहाँ भी वो थी उससे 5 मीटर आगे मूव कर चुकी। ये नहीं पता आपको कहाँ थी और कहाँ से आगे कहाँ पहुँच गई है। डिस्टेंस टाइम ग्राफ एक्सेलरेशन के बारे में आपको एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन दे देगा जो इसका होगा, स्लोप होगी टेंजेंट की, लेकिन ये आपको डिस्टेंस के बारे में सिर्फ इतना ही बताएगा कि डिस्टेंस कवर कितना हुआ है। मिसाल के तौर पे अगर आप देखना चाहते हो कि यहाँ से लेके इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक कितना डिस्टेंस कवर हुआ है, या टाइम की इस वैल्यू से लेके इस वैल्यू तक कितना डिस्टेंस कवर हुआ है, तो आप यहाँ से एक परपेंडिकुलर ड्रा करो इसके ऊपर, यहाँ परपेंडिकुलर पहले ही लगा हुआ है, ये जो एरिया होगा ये रिप्रेजेंट करेगा distance covered in this time, कि इस टाइम के अंदर जो डिस्टेंस कवर हुआ है वो इस एरिया के इक्वल है टाइम को यहाँ से यहाँ तक। मतलब अगर 4 सेकंड यहाँ पे है, 5 सेकंड यहाँ पे है, तो एक सेकंड में बॉडी ने ये डिस्टेंस कवर किया। उससे आगे चलते हैं हम। अगर वेलोसिटी टाइम ग्राफ जो है वो स्ट्रेट लाइन है तो इसका मतलब है यहाँ पे एक्सेलरेशन जो है वो कांस्टेंट होगा, ज़्यादा एक्सप्लेन करने की ज़रूरत नहीं है। पिछली वीडियो में मैंने डिस्टेंस टाइम के लिहाज से वेलोसिटी के बारे में बहुत डिटेल में इसके बारे में चीज़ें बताई थी। आप जस्ट ये ज़हन में रखें कि यहाँ पे स्लोप जो है वो कांस्टेंट है, तो स्लोप एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट कर रही है, इसलिए एक्सेलरेशन कांस्टेंट होगा। यहाँ पे भी एक्सेलरेशन कांस्टेंट है लेकिन वेलोसिटी डिक्रीज कर रही है, तो इसका मतलब है इस एग्जाम्पल में एक्सेलरेशन जो है वो नेगेटिव होगा, नेगेटिव होगा और उसके साथ साथ कांस्टेंट भी होगा, यानी बॉडी जो है वो डीसेलरेट कर रही होगी, उसकी वेलोसिटी कम हो रही होगी, लेकिन डीसेलरेशन जो है वो यूनिफॉर्म होगा, बॉडी डीसेलरेट कर रही है। अब वेलोसिटी टाइम ग्राफ के लिए भी उसी तरह से है। ये जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ है इसमें ये लाइन जो शो कर रही है इस सूरत में एक्सेलरेशन कितना है, ज़ीरो है, क्योंकि वो लाइन हॉरिजॉन्टल है, वेलोसिटी कांस्टेंट है। यहाँ पे एक्सेलरेशन जो है वो नॉन ज़ीरो होगा। बी वाले केस में ए से एक्सेलरेशन ज़्यादा प्रोड्यूस हो रहा होगा अगर इस लाइन को ए कहते हैं। सी में जो है वो एक्सेलरेशन बी से ज़्यादा होगा, डी में इससे भी ज़्यादा, और ई वाले केस में यहाँ पे इन्फिनिट एक्सेलरेशन है, जो सिर्फ समझाने के लिए ड्रा किया गया है। प्रैक्टिकली ऐसा पॉसिबल नहीं होता कि एक्सेलरेशन इन्फिनिट हो जाए।
तो यहाँ पे डिफरेंट एक्सेलरेशंस को कंपेयर किया गया। आप जस्ट ये ज़हन में रखें कि लाइन जितनी हॉरिजॉन्टल होगी उतना ही एक्सेलरेशन ज़्यादा होगा और लाइन जितनी वर्टिकल होगी उतना ही एक्सेलरेशन कम होगा। यही चीज़ जो है आगे नेक्स्ट ग्राफ में भी अप्लाई होती हुई नज़र आ रही है कि यहाँ पे लाइन स्टार्ट में तकरीबन हॉरिजॉन्टल है तो स्टार्ट में एक्सेलरेशन ज़ीरो है, आगे जाके देखें तो लाइन जो है वो ऑलमोस्ट वर्टिकल होती जा रही है। तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ में अगर लाइन वर्टिकल होती है तो उस सूरत में एक्सेलरेशन जो है वो ज़्यादा होता है, बढ़ता है। तो यानी एक्सेलरेशन इस केस में क्या हो रहा है, इस केस में एक्सेलरेशन टाइम के साथ जो है वो इंक्रीज करता हुआ हमें नज़र आ रहा है। उसी तरह से यहाँ पे भी देखें तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ में तो ये, ये यहाँ पे ज़्यादा हॉरिजॉन्टल है, यहाँ पे ज़्यादा वर्टिकल है उसके मुकाबले में, तो यहाँ पे भी एक्सेलरेशन जो है वो इंक्रीजिंग है। अब अगला ग्राफ देखते हैं अगर, तो लाइन यहाँ पे ज़्यादा वर्टिकल थी, यहाँ पे हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में शिफ्ट हो रही है, तो ऐसी सूरत में एक्सेलरेशन जो है वो टाइम के साथ डिक्रीज कर रहा है लेकिन पॉजिटिव है। अब अगर हम प्रोजेक्टाइल मोशन की बात करें तो उसमें एक्सेलरेशन यूनिफॉर्म होता है लेकिन इनिशियल वेलोसिटी अगर ऊपर को थ्रो कर रहे हैं उसके अपोजिट होता है, तो एक्सेलरेशन हम कहेंगे कि नेगेटिव है और यूनिफॉर्म है, इसलिए इस तरह की कर्व आएगी हमारे पास कि वेलोसिटी शुरू में पॉजिटिव थी, कम होते होते आखिरकार ज़ीरो हो गई है और उसके बाद नेगेटिव डायरेक्शन में बढ़ना शुरू हो गई। अब आगे ये प्रॉब्लम है, इससे रिलेटेड ये सारे क्वेश्चंस के आंसर हमने करने हैं। सबसे पहले बताएंगे what is the velocity at start. शुरू में इस पॉइंट पे वेलोसिटी की वैल्यू देखते हैं अगर हम, तो वो हमारे पास ज़ीरो के बराबर है। इसका आंसर क्या होगा, ज़ीरो। उससे नेक्स्ट है after how much time body will come back to original position, कब वापस आएगी ओरिजिनल पोजीशन पे। याद रखें कि यहाँ पे बॉडी की वेलोसिटी जो है वो कांस्टेंट हुई है। अब देखना ये थोड़ा कंफ्यूजिंग होना है, और कांस्टेंट होने का मतलब है कि अभी भी बॉडी आगे को ही जा रही है। अगर इधर से मूव करना शुरू किया था तो इस पॉइंट पे पहुंच के अभी भी बॉडी जो है वो आगे की तरफ ही चल रही है, वापस नहीं आना शुरू हुई। और यहाँ से अगर आगे देखें तो यहाँ पे भी वेलोसिटी जो है वो कम हो रही है लेकिन नेगेटिव नहीं हुई, नेगेटिव यहाँ जाके होनी है, तो अभी भी बॉडी आगे की तरफ ही जा रही है। दूसरे लफ्जों में बॉडी सिर्फ आगे ही गई है, पीछे तो आई नहीं है। पीछे आई होती तो ग्राफ जो है वो कुछ पीछे वाला सेंस में इस तरह से होता ऐसे, तो फिर हम कहते हैं कि बॉडी पीछे भी आई है, अगर इस तरह का ग्राफ होता तो।
और सपोज कि ये एरिया और ये एरिया बराबर हो जाता तो हम कहते हैं कि इस पॉइंट पे जहाँ तक एरिया बराबर हो गया बॉडी ओरिजिनल पोजीशन पे वापस आ गई। लेकिन चूंकि यहाँ पे सिर्फ एक ही डायरेक्शन में एरिया है, इसलिए बॉडी कभी भी ओरिजिनल पोजीशन पे नहीं आ रही इस ग्राफ के अंदर, जितना शुरू में शो किया गया था। उसके बाद total distance covered by body आपने फाइंड करना है, तो वो आपने टोटल एरिया कैलकुलेट कर लेना है इस पूरे का। मिसाल के तौर पे अगर पहले वाले का एरिया देखते हैं तो इसकी ये ट्रायंगल है, इसकी विड्थ जो है वन सेकेंड है, हाइट इसकी जो है वो बेस वन सेकेंड है, हाइट टू है, तो इसमें आपके पास इसको मल्टीप्लाई करके आंसर आपके पास वन मीटर डिस्टेंस यहाँ कवर हो रहा है। उसके बाद इसको भी कैलकुलेट करें, यहाँ पे आपके पास ये दो दूनी चार ये एरिया बन रहा है, और इसको भी अगर आगे कैलकुलेट करते हैं तो ये इधर से वन मीटर है, इधर से टू सेकेंड्स है, तो वन मल्टीप्लाइड बाई टू करके ये अगेन ये भी वन ही आएगा। तो इस तरह से आप सारा एरिया कैलकुलेट कर लें। मैंने पहले कैलकुलेट नहीं किया हुआ, मैं आपके सामने कैलकुलेट कर रहा हूँ। तो ये पाँच और एक छः हो गया, ये दो तो ये छः, उसके बाद ये वाला एरिया है, ये आपके पास दो सेकंड इधर से है और तीन मीटर इधर से है, तो ये ट्रायंगल करेंगे, हाफ करेंगे तो मेरे ख्याल में ये थ्री आ जाएगा। तीन छः नौ और छः पंद्रह मीटर एरिया आएगा मेरे हिसाब में, आप भी अपने हिसाब में कैलकुलेट कर लें। उसके बाद है find the acceleration from one to three seconds. आप वन से लेकर थ्री सेकेंड्स तक बा-, बताएं कि बॉडी का एक्सेलरेशन कितना था। तो यहाँ से वन सेकेंड पे बॉडी यहाँ थी, थ्री सेकेंड पे यहाँ चली गई। वेलोसिटी में कितनी चेंज आई है, थ्री में से टू माइनस कर दें, वन मीटर पर सेकेंड। टाइम कितना लगा है, थ्री में से वन माइनस करते हैं, टू सेकेंड्स। तो एक्सेलरेशन जो यहाँ से लेके यहाँ तक एक्सेलरेशन है उसकी वैल्यू हमारे पास आ रही है पॉइंट फाइव मीटर पर सेकेंड्स की। अब यहाँ पे ये याद रख लो कि ये जो एक्सेलरेशन की वैल्यू आई है point five metre पर सेकेंड स्क्वायर, ये यहाँ से लेके यहाँ तक है। चूंकि स्ट्रेट लाइन है इसका मतलब है कि एक्सेलरेशन थ्रू आउट कांस्टेंट है और उसकी यही वैल्यू है। उससे आगे चलते हैं, find the average acceleration during first three seconds. अगर फर्स्ट थ्री सेकंड्स का एक्सेलरेशन देखते हैं तो वो इंस्टेंटेनियस नहीं होना, क्योंकि यहाँ से यहाँ तक स्लोप कुछ और है, आगे कुछ और है। तो फर्स्ट थ्री सेकंड्स के लिए करेंगे तो ये टोटल जो है ये एवरेज को रिप्रेजेंट करेगा कि एवरेज एक्सेलरेशन कितना है। ये एवरेज के लिए मैंने एक लाइन भी लगा दी है, लेकिन इसकी ज़रूरत नहीं थी। आप जस्ट देखो कि वेलोसिटी में चेंज कितनी आई है, जीरो से थ्री हुई है, तो यहाँ पे वेलोसिटी में चेंज जो है वो थ्री मीटर पर सेकेंड है और टाइम जो है वो यहाँ पे थ्री सेकेंड है। तो ऐसी सूरत में एवरेज एक्सेलरेशन फर्स्ट थ्री सेकेंड्स में वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर आ जाएगा। When will the body comes to rest? Body rest में कब आएगी? जब उसकी वेलोसिटी जीरो हो जाएगी, और यहाँ पे वेलोसिटी जीरो हो रही है t is equal to seven seconds पे। तो अभी तक हमने वेलोसिटी टाइम ग्राफ को अच्छी तरह समझ लिया है। अब हम आ जाते हैं एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ पे। तो अगर हमारे पास एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ होता है तो उसमें एक्सेलरेशन को हमने हमेशा वर्टिकल डायरेक्शन में रखना है, टाइम को हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में। अगर ग्राफ इस तरह से है, इसका मतलब ये नहीं है यहाँ पे कि बॉडी रेस्ट में है, इसका मतलब सिर्फ ये है कि एक्सेलरेशन ज़ीरो है। एक्सेलरेशन ज़ीरो होने का मतलब है वेलोसिटी कांस्टेंट है। वेलोसिटी कांस्टेंट होने का मतलब है कि वेलोसिटी ज़ीरो भी हो सकती है, क्योंकि ज़ीरो भी कांस्टेंट होता है, फाइव भी हो सकती है, और कोई भी नंबर हो सकती है जो कि नॉन ज़ीरो हो, ज़ीरो भी हो सकती है, नॉन ज़ीरो भी हो सकती है। अगर एक्सेलरेशन जो है वो इस तरह से है और स्ट्रेट लाइन है, इसका मतलब है कि यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है, और यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का ग्राफ आपको ये नज़र आ रहा है, ये वाला। अगर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन के केस में देखें तो ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन को हमेशा मोस्टली हम नेगेटिव कंसीडर करते हैं, तो उस केस में वो उसके लिए लाइन नीचे की तरफ आएगी। तो ये जो लाइन है ये भी यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन को रिप्रेजेंट कर रही है, लेकिन ये ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन की तरह का एक्सेलरेशन है जो डाउनवर्ड डायरेक्शन में है, या इनिशियल वेलोसिटी के कह लें अपोजिट है, कुछ भी कह सकते हैं। ये सिचुएशन टू सिचुएशन डिपेंड करेगा। यहाँ पे एक्सेलरेशन टाइम के साथ जो है वो डिक्रीज कर रहा है, यहाँ पे एक्सेलरेशन टाइम के साथ इंक्रीज कर रहे हैं। अगर एक्सेलरेशन और टाइम के दरमियान अगर आप एरिया लेते हो तो ये रिप्रेजेंट करता है चेंज इन वेलोसिटी को। यहाँ से आप एक्चुअल वेलोसिटी के बारे में इंफॉर्मेशन हासिल नहीं कर सकते, आपको सिर्फ यही पता लगेगा कि वेलोसिटी में चेंज कितनी आई। मिसाल के तौर पे अगर ये एरिया न्यूमेरिकली एसआई सिस्टम्स यूनिट्स में फाइव के इक्वल है तो इसका मतलब है वेलोसिटी जो है उसमें चेंज फाइव मीटर पर सेकंड की आ चुकी है। ये भी हो सकता है बॉडी शुरू में जो है वो फाइव मीटर पे चल रही हो और अब टेन पे चली गई हो, और ये भी हो सकता है शुरू में सेवन पे चल रही हो अब ट्वेल्व पे चली गई हो, शुरू में ज़ीरो पे चल रही हो अब फाइव पे चली गई हो, कुछ भी हो सकता है। सिर्फ ये एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ में जो एरिया है ये रिप्रेजेंट करता है चेंज इन वेलोसिटी को। वेलोसिटी के बारे में ये इंफॉर्मेशन हमें नहीं देता, वेलोसिटी के बारे में अलहदा से हमें इंफॉर्मेशन की ज़रूरत होती है, समटाइम्स गिवन होती है। तो ये चीज़ें आज की वीडियो में मैंने आपको बताई हैं। एक और चीज़ है कि एक्सेलरेशन टाइम ग्राफ में जो टेंजेंट है एक्सेलरेशन के ऊपर, वो कोई भी ऐसी फिजिकल क्वांटिटी के बारे में हमें नहीं बताता जिसके बारे में हमने पढ़ा हो। ये कोई ऐसी क्वांटिटी होगी जो कि हमने स्टडी नहीं की, हमारे पीपीएससी के सिलेबस से भी इवन लिंक नहीं है, यानी D A over D T आ जाएगा तो वो हमारे लिए रेलिवेंट नहीं है। तो इस तरह से आज की वीडियो को हमने कंप्लीट कर लिया है। नेक्स्ट वीडियो में हम इन्हीं दो टॉपिक्स को, जिनको दो वीडियोस को जो हमने स्टडी किया पिछली दो वीडियोस में, उन्हीं से रिलेटेड एमसीक्यूज़ को स्टडी करेंगे। शुक्रिया।